तो गाईज ये तो मैंने ग्रिन वाली में तो ये मुल्ताञी मिटी ताहकाँ हमे horns फेस पे लगानी है ठीक है और ये मैं एक neक वाइट कर्णागी लेकि आई है इसको फिजो के रख देंगे जैसे यह मोलतानी मिट्वी में हुआ यह रोस्टेट जो मैं। य्ययों टाव़ Имम उसकती है के नहीं और यह looks क्लिभ सकती है के नहीं तो मैं आपको दिखाते हूं कि देखो कैसी ना कि यह इब धोड़ा सा और घुल ना बागी है यह तो पूरा घुल गई है यह फेकर कितनी चिक नीयन प्रेस के लिए अम्रित वानने यह मुलतानी मिट्टी यूज कर कर रहे हैं लोग इसका रोस्टेड करके खाने में यूज कर रहे हैं एक करके क्योंकि यह खाई नहीं जाएगी ना क्योंकि कच्छी मिट्टी इतनी चिकनी होती है कि इनके टीट को इतनी बुरी तरह से चिपका देगी तो यह खानी पाएंगे ठीक है तो यह देखो मेरा हाथ कितना चिकना हो गया और बहुत अच्छी खुश्बू आ रिए सके लगे को और बहुत प्यारा लगए है इस अब मैंने अच्छी डाल दिये है ऐं अब मैं अपने वेस पे लगाते हैं छिक है कि औसे हैं जो यह वाली मिट्टी में खुश्वी भी बहुत ज़्यादा आ रही है और मैंने जो रोस्ट की है वो किसी काम की मिट्टी नहीं है वो अगर मैं इस तरह से फेस पे लगाऊंगी तो पूरा फेस मेरा छिल जाएगा वाइस देखो तो यह मिट्टी सबसे प्यारी लगती है और य इसमें से साउंड आएगी न वो पत्थर बन चुकी वो मिट्टी तो इनको खाने में मज आएगा यह खा नी सकते है क्योंकि यह टीद में चिपक जाएगी सटक नहीं सकते न निगल नहीं सकते इस मिट्टी को क्योंकि इनके जो फूट पाइप है उसमें जाकर चिपक और गाइस मुझे एक function में जाना है family function है तो आज से 9 दिन है function में जाने के तो मैं 9 कोई आ गया तो गाइस मैं 9 दिन तक daily ऐसे face पर कुछ ना कुछ लगाऊंगी ठीक है गाइस daily मुलतानी मिट्टी से अपना चेहरा clean किया करूंगी और यह मेरे किसी subscriber ने बताया था तो आज मैं उस बेस पर मुलतानी मिट्टी लगा रही हूं उन्होंने नीम्बू और हल्दी डालने के लिए बोला था ठीक है और मैं कैसे अलगाती हूं इतने साल से मुलतानी मिट्टी कल मैं बताऊंगी अपना वाला जो तरीका है वो मैं कल आज मेरे सब्सक्राइबर ने बताया था तो मैंने उनके कहने पर मुलतानी मिट्टी में लेमन और हल्दी डालके वने लगाई है इसको हम सूखने देंगे फिर उसके बास इसको वोश करेंगे और वो शमेशा नॉर्मल पानी से करना चाहिए चाहे सर्दियों चाहे घर्मि तो सुखने के बाद मिलता हैं गाई जब फेस पैक लगा हो तो बोलना और हसना नी चाहें लाइं है ऐसे बाद हम फेस वाश करेंगे नहीं करते हैं काफी देर doet करते हैं उसके बाद वोश करेंगे ठीकेगाईस यह देखिए वेस्पेक को ऐसे उतारते हैं हल्िशा चीटा लगा के फेज़ी फिर उसको अच्छे से जैसे हम स्क्रप करते हैं ऐसे करेंगे दीरे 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 अपने चेहरे की यह देखिए और नोर्मल पानी से ही वोश करना है ना गरम लेना है ना जाता ठंडा लेना है और धीरे धीरे हलके हातों से स्क्रब करेंगे ये देखिए अब इसको वोश कर लेते हैं हम बातु में जाके वोश करेंगे ये जाता ले छच् झाल झाल बाकी जो नैक पे लगी है मुलतानी मिटी वो अभी मैं नाने के बाद निकाल लूँगी अभी मैं नाने जा रही हूं तो बाबाए गाईज